2029 में नहीं होगा चुनाव, बदल जाएगा देश का संविधान। पूरे देश में हो जाएंगे मणिपुर जैसे हालात, किसानों की जैसी दुर्दशा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के पति के बयान से मचा घमासान। लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। 19 अप्रैल को पहले चरण के लिए वोटिंग होगी और सभी पार्टियों ने अपना चुनाव प्रचार तेज कर दिया है। congress घोषणा पत्र जारी करके लड़ाई में वापसी कर ली है। इन्हीं सब के बीच वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के पति और अर्थशास्त्री डॉक्टर परकला प्रभाकर ने लोकसभा चुनाव से पहले एक बड़ा बयान दिया है। डॉक्टर प्रभाकर ने कहा कि अगर दोबारा बीजेपी की सरकार बनती है तो कभी भी देश में चुनाव नहीं होंगे। अब उनका ये बयान सोशल मीडिया में जमकर वायरल हो रहा है। डॉक्टर प्रभाकर के इस बयान को विपक्षी पार्टियां भी जमकर सोशल मीडिया में शेयर कर रही हैं। डॉक्टर परकला प्रभाकर ने हाल ही में एक इंटरव्यू दिया है जिसमें डॉक्टर प्रभाकर ने मौजूदा सरकार पर कई सारे गंभीर आरोप लगाए हैं। अर्थशास्त्री परकला प्रभाकर से जब सवाल पूछा गया कि अगर देश में तीसरी बार प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में सरकार बनती है तो क्या होने वाला है, इसके जवाब में उन्होंने कहा कि ऐसी संभावना है कि अगर यही सरकार फिर से सत्ता में आती है तो आप एक और चुनाव की उम्मीद मत कीजिए। इसके बाद देश में चुनाव होगा ही नहीं। देश का संविधान और नक्शा पूरी तरह से बदल जाएगा, इसको पहचान भी नहीं सकते। आप लाल किले से नफरत की बातें सुनेंगे जो बहुत ही खतरनाक है। जो आज मणिपुर में हो रहा है वो कहीं भी हो सकता है। डॉक्टर प्रभाकर इससे पहले भी मोदी सरकार पर कई बार हमला बोल चुके हैं। हाल ही में जब चुनावी बॉन्डों का खुलासा हुआ था तो भी उन्होंने मोदी सरकार पर जबरदस्त निशाना साधा था। उन्होंने कहा कि देश का ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया का सबसे बड़ा स्कैम है। अगर इससे पहले जाएं तो इससे पहले भी परकला प्रभाकर ने नोटबंदी, महंगाई, बेरोजगारी जैसे मुद्दों पर कई बार सरकार को घेर चुके हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कौन है डॉक्टर परकला प्रभाकर तो मैं आपको बता देता हूं, डॉक्टर परकला प्रभाकर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के पति के अलावा जाने माने अर्थशास्त्री भी हैं। डॉक्टर प्रभाकर ने जेएनयू से एमए और एमफिल की पढ़ाई की थी। इसके बाद London School of Economics and Political Science से साल उन्नीस सौ इक्यानवे में पीएचडी की थी। इसके अलावा साल 2014 से 2018 तक आंध्र प्रदेश सरकार को सेवाएं दे चुके हैं और इसके साथ साथ कम्युनिकेशन एडवाइजर भी रहे हैं। तो फिलहाल आप कैसे देखते हैं डॉक्टर प्रभाकर के इस बयान को कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और पेज को फॉलो करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। धन्यवाद।